Good afternoon everyone, आप सभी का फिर से स्वागत है Competition Community के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं अभिषेक गौरहा और आज हम डील करने वाले हैं एमसीक्यूज, यानी कि अगस्त के पहले वीक में हमने जो current affairs डील किया है छत्तीसगढ़ का, उसके ऊपर बेस्ड हम आज क्या करने वाले हैं, एमसीक्यूज सॉल्व करने वाले हैं। सबसे पहला क्वेश्चन जो हमारे पास में है वो है what will be the name of migrant resources centre recently announced by the government of Chhattisgarh. Chhattisgarh सरकार द्वारा हाल ही में घोषित प्रवासी संसाधन केंद्र का नाम क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए है मोर संगवारी भवन, ऑप्शन नंबर बी है मोर मितान भवन, ऑप्शन नंबर सी है मोर चिन्हारी भवन, या फिर ऑप्शन नंबर डी है मोर माटी भवन। छत्तीसगढ़ की लोकहितकारी जनहितकारी जो योजनाएं हैं उन्हें जो प्रवासी हमारे मजदूर भाई हैं एवं उनके परिवार हैं उन्हें मुहैया कराने के लिए छत्तीसगढ़ ने 10 राज्यों में 10 राज्यों में 23 ऐसे भवनों का निर्माण कराने का निर्णय लिया है, जहां पर जो प्रवासी हमारे मजदूर भाई होंगे वो जाकर के अपने आप को पंजीयन करा लेंगे और उन्हें छत्तीसगढ़ की 30 स्कीम्स का, जो लेबर सेंट्रिक स्कीम्स है, उनका फायदा मिलेगा। इस भवन का नाम क्या है ये आप लोगों से पूछा जा रहा है। मोर संगवारी भवन, मोर मितान भवन, मोर चिन्हारी भवन या फिर मोर माटी भवन। तो जवाब यहां पर आप लोगों के लिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मोर चिन्हारी भवन नाम से ये जो migrant resources, migrant resources centre होंगे इन्हें खोला जाएगा 10 राज्यों में। In how many states migrant resources center are announced by government of Chhattisgarh? Chhattisgarh सरकार ने कितने राज्यों में प्रवासी संसाधन केंद्रों की घोषणा की है? तो अभी ही हमने देखा है कितने, 10 राज्यों में इसकी घोषणा की गई है, जिसका नाम क्या है, मोर चिन्हारी भवन। चलिए आगे चलते हैं। What is Bihan scheme of Chhattisgarh? बहुत इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट। महिला एवं बाल कल्याण विभाग का कुपोषण विरोधी अभियान। ऑप्शन नंबर बी, छत्तीसगढ़ के ग्रामीण क्षेत्रों में निःशुल्क सौर बल्ब उपलब्ध कराने की योजना। ऑप्शन नंबर सी, ग्रामीण क्षेत्रों में 11वीं और 12वीं कक्षा के विद्यार्थियों को जेईई और नीट परीक्षाओं के लिए निःशुल्क कोचिंग।
ऑप्शन नंबर डी, ग्रामीण क्षेत्रों की महिलाओं के लिए रोजगार सृजन का योजना। Anti malnutrition campaign of women and children welfare department, scheme for providing free solar bulbs in rural areas of Chhattisgarh, free coaching for students of 11th and 12th class for JEE and NEET exams in rural areas, employment generation scheme for women of rural areas. क्या है बिहान स्कीम? तो ये जो बिहान स्कीम है ये आपका स्टेट रूरल लाइवलीहुड मिशन है, यानी कि राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन, जिसे बिहान के नाम से जाना जाता है। ग्रामीण क्षेत्रों में परिवारों के आय को बढ़ा करके एक लाख प्रति वर्ष से ज्यादा करना इसका उद्देश्य है। महिलाओं को स्व सहायता समूहों के माध्यम से संगठित कर उनके रोजगार में सृजन करने के लिए इस योजना का उपयोग किया जा रहा है। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा हमारे लिए answer, employment generation scheme for women of rural areas. अगला क्वेश्चन है, स्वच्छ ट्यूलिप क्या है? What is Swachh tulip? Option number A है मेडिकल स्टूडेंट्स के लिए इंटर्नशिप कार्यक्रम। ऑप्शन नंबर बी है इंजीनियरिंग छात्रों के लिए इंटर्नशिप कार्यक्रम। ऑप्शन नंबर सी है cleanliness drive by government of Chhattisgarh. Option number D है anti narcotics and illicit liquor campaign, यानी कि मादक पदार्थ और अवैध शराब विरोधी अधिनियम। इनमें से क्या है स्वच्छ ट्यूलिप? स्वच्छ भारत अभियान, स्वच्छ भारत मिशन 2.0 के तहत छत्तीसगढ़ के जो बीटेक और बीई के स्टूडेंट्स होते हैं, यानी कि जो इंजीनियर्स होते हैं, उनके लिए इंटर्नशिप कार्यक्रम है जिसे लाया जा रहा है कहां पर? नगरीय निकायों में। नगरीय निकायों में।
ताकि जो इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स हैं, ग्रेजुएट्स हैं, उन्हें एक तरीके से इंटर्नशिप भी मिल जाए, पेड इंटर्नशिप भी मिल जाए और ये इन्हें बहुत सारी चीजें सीखने को भी मिले नगरीय प्रशासन के अधिकारी कर्मचारियों के साथ में मिलकर के, ताकि छत्तीसगढ़ के विकास के रास्ते में इनका योगदान और भी ज्यादा बढ़ जाए। अगला क्वेश्चन है, what is full form of Kirti programme of Chhattisgarh? Chhattisgarh के कीर्ति कार्यक्रम का फुल फॉर्म क्या है? ऑप्शन नंबर ए है Khelo India rising talent identification programme, option number B है Khelo India running talent identification programme, option number C है Krishi innovation Ratna talent identification programme, option number D है इनमें से कोई भी नहीं, none of the above. Chhattisgarh में हाल ही में कीर्ति प्रोग्राम शुरू किया गया है। इस कीर्ति का फुल फॉर्म क्या है? Khelo India rising talent identification programme, option number B Khelo India running talent identification programme, option number C है Krishi innovation Ratna talent identification programme, या फिर option number D none of the above. यहां जवाब हमारे लिए हो जाएगा option number A, Khelo India rising talent identification programme. जो भारत सरकार द्वारा खेलो इंडिया प्रोग्राम लागू किया गया है, उसी के अंडर छत्तीसगढ़ सरकार ने कीर्ति प्रोग्राम क्या किया है, लागू किया है, जिससे जो टैलेंट्स हैं यानी कि जो खिलाड़ी हैं उनको आइडेंटिफाई किया जाएगा। तीन हजार खिलाड़ियों का चयन किया जाएगा पूरे छत्तीसगढ़ से और उन्हें ट्रेनिंग दी जाएगी ताकि खेल संवर्धन हो सके हमारे राज्य का, स्पोर्ट्स प्रमोशन हो सके। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस त्योहार को छत्तीसगढ़ की लोक संस्कृति का पहला त्योहार कहा जाता है? Which of the following festival is called the first festival of folk culture of Chhattisgarh? Option number A है पोला, ऑप्शन नंबर बी है कमरछठ, ऑप्शन नंबर सी है भोजली, या फिर ऑप्शन नंबर डी है हरेली। बहुत ही सिंपल सवाल है। छत्तीसगढ़ की लोक संस्कृति का पहला त्योहार किसे कहा जाता है? पोला, कमरछठ, भोजली या फिर हरेली?
जवाब आप लोगों के लिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, हरेली। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number seven, who is, माफ कीजिएगा, when is Hareli celebrated? Hareli पर्व कब मनाया जाता है? Option number A Shravan Krishna Paksha Panchami, option number B Shravan Amavasya, option number C Shravan Shukla Panchami, या फिर ऑप्शन नंबर डी श्रावण पूर्णिमा। इनमें से किस दिवस को मनाया जाता है हरेली? सावन कृष्ण पंचमी, श्रावण अमावस्या, श्रावण शुक्ल पंचमी या फिर श्रावण पूर्णिमा। छत्तीसगढ़ की लोक संस्कृति का पहला त्योहार माना जाने वाला हरेली मनाया जाता है कब? श्रावण कृष्ण पक्ष पंचमी, श्रावण अमावस्या, श्रावण शुक्ल पक्ष पंचमी या फिर श्रावण पूर्णिमा। बहुत ही सरल सवाल है, सिंपलेस्ट सिंपल सवाल है ये, बहुत ही ज्यादा। इसका जवाब हो जाएगा आपके लिए ऑप्शन नंबर बी, श्रावण अमावस्या को मनाया जाता है। क्या? हरेली का पर्व, जिसे हम हरियाली अमावस्या के नाम से भी जानते हैं। अगला देखते हैं, how many जजेस are there in high court of Chhattisgarh? वर्तमान में दो नए जजेस की नियुक्ति की गई है छत्तीसगढ़ के हाई कोर्ट में। उसके बाद अब छत्तीसगढ़ की हाई कोर्ट में कुल मिलाकर के कितने जजेस हैं ये आप लोगों को बताना है, इंक्लूडिंग, यहां पर कुछ भी मेंशन नहीं है, इसका मतलब है ये आपसे पूछना चाह रहा है including chief justice of Chhattisgarh, मुख्य न्यायाधीश सहित कितने जजेस हैं ये आपको बताना है। पंद्रह, सोलह, सत्रह या फिर अट्ठारह। पंद्रह, सोलह, सत्रह या फिर अट्ठारह। जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सत्रह। कुल मिलाकर के अब सत्रह जजेस हो गए हैं क्योंकि दो नए जजेस की नियुक्ति की गई है राष्ट्रपति द्वारा। Who amongst the following have been appointed as the new judge or judges of Chhattisgarh High Court? निम्नलिखित में से किसे छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय के न्यायाधीश या फिर न्यायाधीशों के रूप में नियुक्त किया गया है? Honourable mister justice Bibhu Dutt Guru, honourable mister justice Amitendra Kishore Prasad, option number C both A and B, option number D none of the above.
B D Guru, A K Prasad, दोनों को या फिर इनमें से किसी को भी नहीं। छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय के नए न्यायाधीश या न्यायाधीशों के रूप में नियुक्ति किन्हें मिली है, ये आप लोगों को बताना है। इसका जवाब आप लोगों के लिए हो जाएगा option number C, both A and B, यानी कि विभू दत्त गुरु और अमितेंद्र किशोर प्रसाद दोनों को ही हाई कोर्ट में क्या किया गया है, नए जजों के रूप में नियुक्त किया गया है। रेमंड डेका छत्तीसगढ़ के डैश नंबर के राज्यपाल बन गए हैं। किस क्रम के राज्यपाल हैं रेमंड डेका, ये आपको बताना है। सात, आठ, नौ या फिर दस। सात, आठ, नौ या फिर दस। जवाब आप लोगों के लिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, दस। जब तक आप लोगों से अलग से ये ना पूछा जाए कि पूर्णकालिक कौन से नंबर के रेमंड डेका छत्तीसगढ़ के राज्यपाल हैं, तब तक आप लोगों को अपना जवाब दस ही लेना है, क्योंकि ऑफिशियल वेबसाइट्स में हमारे यहाँ कहीं पर भी ये मेंशन नहीं है कि ये आठवें क्रमांक के हैं या फिर ये दसवें क्रमांक के राज्यपाल हैं। ठीक है, तो दसवें क्रमांक के ही राज्यपाल इनको लेना है आंसर में आप लोगों को। आगे चलिए, What is true about office of governor of a state? किसी राज्य के राज्यपाल के पद के बारे में क्या सत्य है? राष्ट्रपति, राज्यपाल राष्ट्रपति की इच्छा तक अपने पद पर बने रहता है, यानी कि राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत बना रहता है। Government, governor remains in office till the pleasure of president. Option number B है tenure of governor is five years from the date of assuming of office. राज्यपाल का कार्यकाल पद ग्रहण करने की तिथि से पांच वर्ष तक का होता है। Option number C remains in the office until the successor enters the office. उत्तराधिकारी के पद ग्रहण करने तक पद पर बने रहते हैं। ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी सत्य हैं, ऑल ऑफ द अबव। क्या सत्य है ये आप लोगों से पूछा जा रहा है। राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत ऑफिस में रहते हैं, इनका कार्यकाल पांच वर्षों का होता है। जिस दिन से ये ऑफिस अज्यूम करते हैं उस दिन से अपने ऑफिस में तब तक ये बने रहते हैं जब तक इनका उत्तराधिकारी ना आ जाए। और option number D all of the above.
तो जो जवाब आप लोगों के लिए हो जाएगा ये हो जाएगा आपका option number D, all of the above. और ये जो तीनों हैं ये तीनों क्लॉजेज हैं, क्लॉज वन, क्लॉज टू और क्लॉज थ्री, किसके? भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ छप्पन का, जिसमें राज्यपाल के ऑफिस का कार्यकाल बताया गया है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, What is the total capacity of judges including Chief Justice of Chhattisgarh High Court? यानी कि छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट में कुल मिलाकर के जजेस की संख्या कितनी हो सकती है, ये आप लोगों को बताना है। ऑप्शन नंबर ए है अट्ठारह, ऑप्शन नंबर बी है बाईस, ऑप्शन नंबर सी है चौंतीस और ऑप्शन नंबर डी है अट्ठाईस। अट्ठारह, बाईस, चौंतीस, अट्ठाईस। छत्तीसगढ़ के मुख्य न्यायाधीश सहित छत्तीसगढ़ में जजों की कुल संख्या कितनी हो सकती है, ये आप लोगों को बताना है। अट्ठारह, बाईस, चौंतीस या फिर अट्ठाईस। वर्तमान में सत्रह जजेस हैं, ये हमने अभी पढ़ा है, लेकिन कुल मिलाकर के कितने हो सकते हैं? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आपका आंसर। कुल मिलाकर के बाईस जजेस की क्या किया गया है, प्रेस्क्राइब किया गया है छत्तीसगढ़ के हाई कोर्ट को। चलिए आगे चलते हैं। Erstwhile Mitan scheme of Chhattisgarh has been renamed as. Chhattisgarh की पूर्ववर्ती मितान योजना का नाम बदल कर क्या रखा गया है? मोर संगवारी, मोर दीदी, मोर महतारी, मोर मयारू। मोर संगवारी, मोर दीदी, मोर महतारी, मोर मयारू। छत्तीसगढ़ की मितान योजना जो छत्तीसगढ़ की राज्य सरकार की सेवाओं को आपके घरों तक पहुंचाने की एक स्कीम थी, भूपेश बघेल की सरकार द्वारा इसे लाया गया था, जिसमें एक चार पांच चार पांच पर कॉल करके आप अपने घर से ही बहुत सारे अपने सेवाओं का लाभ उठा सकते थे, जैसे जन्म प्रमाण पत्र, मृत्यु प्रमाण पत्र, आधार कार्ड, पैन कार्ड, आय प्रमाण पत्र, इन सभी को आप घर से ही बनवा सकते थे। इसे मितान योजना का नाम दिया गया था। हाल ही में इसका नाम बदलकर क्या रखा गया है? मोर संगवारी, मोर दीदी, मोर महतारी या मोर मयारू। जवाब आप लोगों के लिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मोर संगवारी। इसे क्या दिया गया है? नाम दिया गया है मोर संगवारी। आगे चलते हैं। अगला जो क्वेश्चन है हमारे लिए, अच्छा ये हमारा अंतिम सवाल था छत्तीसगढ़ से संबंधित। अगस्त के पहले हफ्ते में जो हमने current affairs छत्तीसगढ़ के देखे हैं समसामयिकी राजकीय स्तर की, उन पर बेस्ड कुछ सवाल आज हमने डील किया है। यहाँ पर हमारा छत्तीसगढ़ में अगस्त के पहले हफ्ते के लिए जो महत्वपूर्ण समसामयिकी घटनाएं एवं उससे संबंधित बहुविकल्पीय प्रश्न हैं वो समाप्त होते हैं। कल हम आपके सामने राष्ट्रीय एवं अंतरराष्ट्रीय वे सभी समसामयिकी जो हमारे एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण होंगी उनको हम लेकर के आपके सामने आएंगे और परसों उन पर बेस करके हम क्या करने वाले हैं, एमसीक्यू सॉल्व करने वाले हैं। हमारे चैनल पर बने रहिएगा, अपने एग्जाम में एक्सेल करिए। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम CoCo।